Hello everyone, welcome back to my YouTube channel again. So today we will discuss the body types which were given by Ernest Kretschmer. तो जो अर्नेस्ट क्रेचमर थे इन्होंने तीन बॉडी टाइप्स दे रखी हैं, pyknic, asthenic and athletic. So one by one इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं पिकनिक की, तो जो pyknic body type है इसमें जो इंडिविजुअल होते हैं वो शॉर्ट स्ट्रेचर्ड होते हैं with round head and face. इनकी जो हाइट होती है, स्ट्रेचर्ड यहाँ पे मतलब हाइट, उनकी जो हाइट होगी वो बहुत शॉर्ट होगी, और उनका जो हेड और फेस होता है वो थोड़ा राउंड होता है। Then they are stocky and fatty. Stocky mean उनकी हाइट तो शॉर्ट होगी लेकिन उनके अंदर क्या होगी, स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होगी, वो स्ट्रॉन्ग बहुत होते हैं। Then fatty, उनके अंदर फैट ज़्यादा होगा तभी उनकी बॉडी क्या है थोड़ा राउंड है। Then they enjoy sedentary lifestyle. Sedentary lifestyle मतलब होता है इनएक्टिव, वो बहुत एक्टिव ज़्यादा रहते नहीं है, थोड़ा लेजी रहेंगे, उनको ऐसी पसंद है। एंड रिमेन हैप्पी, लेकिन वो लोग इसी में ही खुश रहते हैं। Then these people tend to interact with other persons easily. इनका क्या होता है कि ये बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं, या आप कह सकते हो या आप थोड़ा एक्सट्रोवर्ट ये बहुत जल्दी हो जाते हैं, तो बहुत जल्दी ये एक दूसरे से घुल मिल जाते हैं। इंटरेक्ट इनका सोसाइटी में या सोशली इनका इंटरेक्शन बहुत जल्दी हो जाता है। Then second जो बॉडी टाइप है बाय अर्नेस्ट क्रेचमर वो है हमारा एस्थेनिक। एस्थेनिक की अगर हम लोग बात करें तो ये बहुत टॉल और स्लिम होते हैं, वीक बॉडी स्ट्रक्चर होता है इनका। ऑफकोर्स जितने टॉल होते हैं तो उनका थोड़ा बॉडी स्ट्रक्चर वीक होने दिखता है हमें कि थोड़ा वीक है, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है, बट फिर भी वो दूर से दिखते हैं कि बहुत लंबे हैं, लंबे होने की वजह से उनका बॉडी थोड़ा वीक दिखता है। तो यहाँ पे इमेज में भी आप देख सकते हो। Then इनका बॉडी स्ट्रक्चर वीक होने के बाद they are self centred. Self centred मतलब होता है कि अपने ही बारे में लोग ज़्यादा सोचते हैं, दूसरों के बारे में ज़्यादा नहीं सोचते हैं। अपने ही काम से लोग मतलब रखते हैं, दूसरे के काम से उनको कोई मतलब नहीं होता, बहुत सेल्फ सेंटर्ड होते हैं। लेकिन ये इंटेलिजेंट भी होती हैं। ऑफकोर्स जब ये लोग अपने ही बारे में ज़्यादा सोचेंगे तो उनको ज़्यादा सोचने का मौका मिलता भी नहीं है दूसरों के लिए, तो थोड़ा इंटेलिजेंट भी होते हैं, बहुत अपने अपने लिए सोचते हैं, कहाँ उनका प्रोफेशनल है, कहाँ उनका लाइफ में उनके लिए कैरियर है, उनका फ्यूचर क्या है। Then they have less number of friends. इनके जो दोस्त होते हैं वो भी बहुत uh, कम होते हैं, क्योंकि ये लोग अपने में ही बिजी रहते हैं। इंट्रोवर्ट टाइप पीपल ज़्यादा हैं ये, तो ज़्यादा किसी से बात नहीं करेंगे तो फ्रेंडशिप कहाँ होगी, दोस्त कहाँ बनेंगे। Then they criticise others, can't bear their own criticism. ये दूसरों को क्रिटिसाइज़ तो करते हैं, लेकिन जब इन इनकी खुद की क्रिटिसिज्म होगी तो इनसे बिल्कुल बेयर नहीं होता, बिल्कुल ये अपनी क्रिटिसिज्म तो झेल नहीं सकते हैं, लेकिन दूसरों को क्रिटिसाइज़ ज़रूर करेंगे। Then they talk less to other individuals. ये दूसरों से भी कम बात करते हैं, ये इंट्रोवर्ट पीपल ज़्यादा हैं, सेल्फ सेंटर्ड ज़्यादा हैं ये, तो दूसरों से इनका ज़्यादा कोई मतलब होता नहीं है। Then they hesitate to go into the crowd. अब ये जब इंट्रोवर्ट हैं, खुद में ही सेल्फ सेंटर्ड रहते हैं, तो ये बाहर जाने का कोई मतलब नहीं है, इनके दोस्त बनते नहीं है, तो क्राउड में जाने से क्या करता है, हेजिटेट करते हैं। अगर इनके फ्रेंड्स होते हैं या सोसाइटी में जाएंगे, बातचीत करेंगे, तभी ये क्राउड में जाने को फेस करेंगे, बट क्राउड में जाने से क्या होता है, ये हेजिटेट करते हैं। जहाँ पे इनको भीड़ दिखती है, ज़्यादा लार्ज अमाउंट में जो ग्रुप्स इनको मिलेंगे तो वहाँ पे ये हेजिटेट करेंगे, क्योंकि इनको आदत नहीं है ज़्यादा लोगों से घुलने मिलने की। Then they lead a lonely life. अब इंट्रोवर्ट पीपल हैं, सेल्फ सेंटर्ड हैं, ज़्यादा घुलते मिलते नहीं हैं, कोई दोस्त नहीं है, तो ये क्या है, ये अकेली ज़िंदगी जीते हैं, ये क्या है लोनली, मतलब हर टाइम ये अपने आप को अकेला फील करता है और उसमें खुश भी रहते हैं ये। Then their behaviour is introvert, और ऐसे ही लोग क्या होता है इंट्रोवर्ट होता है, उनको बाहर की दुनिया से कोई मतलब नहीं है, बाहर के लोगों से कोई मतलब नहीं है उनको, वो अपने में ही खुश रहते हैं और अपने में ही बिजी रहते हैं। तो ये कुछ जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे किसके हैं, एस्थेनिक के। इनके टॉल बॉडी होती है, स्लिम होती है, लेकिन दिखने में थोड़ा वीक स्ट्रक्चर, बॉडी स्ट्रक्चर इनका क्या होता है, थोड़ा वीक होता है। देन जो लास्ट बॉडी टाइप है अर्नेस्ट Kretschmer का वो है एथलेटिक। इसके नाम से ही पता चल रहा है बिल्कुल एथलेटिक। एथलेटिक बिल्कुल स्पोर्ट्स में आपने सुना भी होगा, तो उनकी बॉडी बिल्कुल एथलेटिक होती है। So they have broad shoulders, strong body structure, powerful muscles. जो एथलेटिक इंडिविजुअल्स होते हैं इनके ब्रॉड शोल्डर्स होते हैं, शोल्डर थोड़ा ब्रॉड होंगे, इनकी बॉडी देखने से ही लगती है कि हाँ ये किसी स्पोर्ट्स एंड गेम्स में इन्वॉल्व होते हैं, ये फिजिकली बहुत फिट हैं, इनका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, दिखने से ही पता चलता है ये बहुत फिट है। Then they have powerful muscles, इनकी जो मसल्स हैं बहुत पावरफुल होती है, उनमें स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। Then they are very active and agile, ये बहुत एक्टिव होते हैं और एजाइल मीन्स कि मूव क्विकली एंड ईजिली, ये बहुत जल्दी मूवमेंट करते हैं, किसी भी गेम्स एंड स्पोर्ट में पार्टिसिपेट करेंगे या कोई भी वर्क करते हैं या कोई भी ऐसी एक्टिविटी करते हैं जहाँ पे इनका मूवमेंट बहुत जल्दी होता है, तो बहुत क्विकली करते हैं और ईजिली उसको कर, कर लेते हैं। Then they are powerful and intelligent, ये पावरफुल भी होते हैं, ये इंटेलिजेंट भी होते हैं। ऑफकोर्स इनकी बॉडी एथलेटिक है, स्ट्रेंथ होती है मसल्स में, मसल्स इनकी पावरफुल होती हैं, तो ये पावरफुल भी होंगे और इंटेलिजेंट भी साथ साथ में होते हैं। Such individual believe not in words, और ये अपने वर्ड्स में ज़्यादा बिलीव नहीं करते हैं, ये किस में करते हैं, अपना एक्शन में, मतलब ये ज़्यादा मुंह से बोलते नहीं है, उस वर्क को करके दिखाते हैं। तो ये क्या होता है, ये एथलेटिक बॉडी टाइप्स इनका होता है। जैसे हम एग्जांपल, अगर छोटा सा एग्जांपल है हम हुसैन बोल्ट का, उनका बॉडी से इतना लगता नहीं है हमें, लेकिन उन्होंने जो hundred metre, he is the fastest man on the earth, मतलब अगर ह्यूमंस की बात करें तो सबसे फास्टेस्ट है, बहुत तेज़ रनिंग करते हैं, तो वो अपने एक्शन से करके दिखाते हैं उस चीज़ को, मुँह से ज़्यादा बोलते नहीं है। Then they have a balance physical and mental development, उनका जो बैलेंस जो फिजिकल है वो प्रॉपर और डेवलप्ड है और मेंटल भी डेवलप्ड है। It means वो फिजिकली डेवलप होते ही होते हैं, साथ में वो मेंटली बहुत ज़्यादा डेवलप होते हैं, वो ज़्यादा उनके अंदर इमोशंस नहीं होते हैं, कहाँ पे उनको अपना टेम्पर लूज़ करना है या कहाँ पे नहीं करना है, कैसे उस टेम्पर को अपना कंट्रोल करके रखना है, फ्रस्ट्रेशन है, इरिटेशन है, वो सब बैलेंस करके रखते हैं। So they are mentally develop. Then they have interest in physical activities and games and sports. Of course ये बात है, जब उनका वो फिजिकली फिट है, उनकी बॉडी बिल्कुल एथलेटिक है, उनकी मसल्स बहुत पावरफुल हैं, स्ट्रेंथ है उसमें, तो ये फिजिकल एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं। और फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहने के बाद इनकी फिजि-, इनकी जो फिजिकल फिटनेस है वो और इम्प्रूव हो जाती है। ये किसी न किसी गेम्स एंड स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व रहते हैं, चाहे वो वेट लिफ्टिंग की बात करो, अगर आप मसल्स पावरफुल है वेट लिफ्टिंग में जा सकते हो, देन स्प्रिंट्स में भी जो एथलेटिक्स में स्प्रिंट्स होती है वहाँ पे भी ये जा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये अपनी बॉडी को इन्वॉल्व रखते हैं और, और फिजिकली फिट होते हैं। So these are the body types which were given by Ernest Kretschmer. तो आप लोग भी अपना आप को भी इसमें जो कैरेक्टरिस्टिक्स आ रहे हैं तो आप इसको पहचान सकते हो, आपकी बॉडी टाइप किसमें है, आपके जो फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं, कहीं ना कहीं पता चल जाएगा कि आपकी कौन सी बॉडी टाइप्स हैं। तो I hope so आपको क्लियर होगा। कोई भी अगर डाउट है किसी को भी तो वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और बहुत इंटरेस्टिंग, अ, वीडियो, टॉपिक भी है ये, और जो मैंने लास्ट एक क्लासिफिकेशन बॉडी टाइप्स का हिपोक्रेट्स का बनाया था वो भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो कहीं ना कहीं आपको दोनों में सिमिलर चीज़ मिलेंगी। बॉडी टाइप्स का डिफाइन किया है इन्होंने, किसी ने बॉडी को देखते हुए किया है, किसी ने उसके जो इंडिविजुअली कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसके बेस पे गया है।